नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। एक हमारे पास मेल हथेली है और हथेली का आकार यहाँ पे निश्चित रूप से आयताकार दिखाई दे रहा है। ऐसे लोगों का जो करियर होता है उसमें बोलने से या मानसिक कार्य करने से ज़्यादा काम चलता है, शारीरिक कार्य करने से उतना ज़्यादा काम नहीं चलता है। दूसरी बात, ऐसे व्यक्ति एनालिटिकल स्वभाव के व्यक्ति होते हैं, दार्शनिक किस्म के व्यक्ति होते हैं और जीवन में ज़्यादातर सकारात्मक सोच रखने वाले होते हैं और यही आपकी हथेली यहाँ पे बता रही है। आपका सवाल है कि प्रमोशन कब मिलेगा। देखिएगा, प्रमोशन के लिए दो ग्रह बहुत मुख्य रूप से देखे जाते हैं हथेली में, रेखाएँ नहीं देखी जाती हैं, ग्रह देखे जाते हैं और उनमें पड़ने वाला प्रभाव देखा जाता है। उस ग्रह का उन चिन्हों में, उन रेखाओं में क्या प्रभाव पड़ रहा है। जो आपकी ये इंडेक्स की फिंगर है ना, जिसको हम तर्जनी कहते हैं, उसके नीचे का ये जो भाग है, ये भाग कहाँ से देखा जाता है? इसका एक्चुअल में यहाँ से लेके और यहाँ तक, या यहाँ पे तो थोड़ा यहाँ से लेके यहाँ तक दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। वैसे ये भाग यहाँ तक दिखाई देता है, ठीक है। ये है आपका बृहस्पति का भाग। अब यहाँ पे देखेंगे, एक रेखा यूँ आ रही है, एक रेखा यूँ आ रही है, एक रेखा यूँ आ रही है, एक रेखा यूँ जा रही है और एक रेखा यूँ जा रही है। यहाँ पे वर्ग के साइन बन रहे हैं, एक तो बड़े बड़े बन रहे हैं। अब दूसरी हिसाब से अगर देखते हैं यहाँ पे, ये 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 और ये असली फल देने वाला वर्ग है। ये वर्ग का चिन्ह बन गया है, इसका मतलब है ऊंचे पद की प्राप्ति होने वाली है। लेकिन क्या है कि वर्ग तो बन गया है, चीजें तो आ गई हैं उभर करके कि कभी भी जो है आपको उच्च पद की प्राप्ति हो जाएगी, लेकिन बृहस्पति साधारण भाव में आ गए हैं। ये इस समय आपकी हथेली में साधारण अवस्था में बैठ गए हैं और प्रॉपर ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं। तो कम से कम जो है ये 18 महीने लगाते हैं पुष्ट होने पर, तो निश्चित रूप से है और ज़्यादा से ज़्यादा ये ढाई साल लगाते हैं, ठीक है ना। उपाय मैं विधिवत तरीके से दे दूंगा, आप उपाय जरूर करें। उपाय करने पर ही जो काम रुका हुआ है वो तुरंत बन जाएगा।
ठीक है ना। ये ढाई वर्ष का अगर लगा लो तो, तो भी चौवनवें वर्ष तक बड़े पद की प्राप्ति हो जाएगी। पहले तो 2023 के लास्ट में बड़े पद की प्राप्ति हो जाएगी, नहीं तो चौवनवें वर्ष में आपको निश्चित रूप से पद प्रतिष्ठा और उन्नति मिल जाएगी। ये यहाँ पे बता रहा है। अब आपने कहा मेरे हर काम में अड़चने ज्यादा आती हैं, ठीक है, इसका कारण क्या है देखिएगा। एक तो आप यहाँ पे देखें, ये आपका शनि का भाग है। इसमें अगर देखेंगे आप प्रॉपर कई रेखाएँ इसको काट रही हैं। जब शनि दूषित हो जाता है तो कार्यों में विलंब होता है, कार्यों में अड़चन आती है और व्यक्ति को भाग्य का पूरा सहयोग, पूरा साथ नहीं मिल पाता है जितना एक्चुअल में मिलना चाहिए। और ऐसी स्थिति में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है या जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देखने को मिलती है। ठीक, तीसरी बात है कि जो आपका ये सूर्य का माउंट है, सूर्य का पर्वत बहुत अच्छा है। यहाँ पे एक कुबेर की रेखा भी यहाँ से निकलती हुई आ रही है और एक रेखा यूँ निकलती हुई आ रही है। यहाँ पे कट बना रहा है। सूर्य पे कट अच्छा नहीं होता है, चाहे कोई भी रेखा हो। ये कुबेर की रेखा भी फायदा नहीं दे रही है जितना इसने देना चाहिए था। सूर्य पे कट का मतलब होता है जो आप परिश्रम कर रहे हैं, जो आप जो है मेहनत कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, पूरा क्रेडिट है, आपको मिलने में कठिनाइयाँ पैदा कर रहा है, नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें निखर कर नहीं आ रही हैं। आप जो प्रयास कर रहे हैं, सतत प्रयास कर रहे हैं, वो पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पा रहे हैं। कार्यों में विलंबता होती है ऐसे में, कार्यों में अड़चन आती है ऐसे में, पका पकाया काम भी कहीं ना कहीं अटक सा जाता है, बस होने वाला ही होता है, बैक मार लेता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है तो वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश नहीं मिल पाता है जो वास्तव में मिलना चाहिए। ऐसी स्थिति में कभी-कभी आपने देखा होगा प्रमोशन की लिस्ट में नाम आते आते रह जाता है। ऐसी स्थिति में आपने देखा होगा कई बार नाम आ जाता है, लेकिन किन्हीं वजह से जो है कोई सरकार की तरफ से या कुछ संस्थाओं की तरफ से अड़ंगा उत्पन्न हो जाता है और वो चीज़ पेंडिंग में चली जाती है। मानी आपको चीज़ें मिलती मिलती रह जाती हैं, एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है।
मार्ग नहीं मिल पाता है, कहीं ना कहीं जो है जो ग्रोथ वास्तव में मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल पाती है, चीज़ें फंस सी जाती हैं। ये इसका द्योतक है। क्या करना चाहिए इसके लिए? इसके लिए सूर्य क्रिया करनी चाहिए। अगर आप सूर्य क्रिया कर लेती हैं तो निश्चित रूप से जहाँ शारीरिक स्वास्थ्य बहुत अबल हो जाएगा, वहीं जीवन में जो खुशहाली है वो आपकी प्रॉपर तरीके से चलने वाली खुशहाली रहेगी। जीवन में उत्साह का सृजन होगा, आपके शरीर की जो ऊर्जा है वो संगठनात्मक रूप से जो है उभर कर आएगी और आपके जीवन में कहीं ना कहीं इसका फायदा देखने को मिलेगा। तो चाहे वो जीवन का कोई भी आयाम हो, उस आयाम में आपको निश्चित ही फायदा मिलेगा। ये आपके सवालों के जवाब हैं। और अगर आपने थोड़ा सा रूटीन बदला, आपने जो है जो क्रियाएं मैं दूँगा, चाहे ध्यान योग क्रिया है, चाहे सूर्य क्रिया है, थोड़ा सा भी आपने अगर कंटिन्यू उनको किया, दिए हुए समय तक किया, विधि पूर्वक किया, निश्चित ही छः से आठ महीने के बाद आप देखेंगे जीवन में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। और कहीं ना कहीं जहाँ उच्च पद की प्राप्ति होगी, चीज़ें फंसनी कम हो जाएँगी। अब ये नहीं कहूँगा कि जो है एकदम स्मूथ से गाड़ी तुरंत सरपट से दौड़ेगी, ऐसा कहीं नहीं होता है, ठीक है ना। नैसर्गिक तरीके से चीज़ें बदलती हैं और ये आपका शरीर का पार्ट है और आपके शरीर के अंदर की जो क्रियाएँ होती हैं वो अगर करते हैं तो आपका वायु तत्व कुपित नहीं होता है, अपनी जगह पे स्थिर अवस्था में चलने बैठ जाता है। और जब वायु सही अवस्था में चल बैठ जाता है, जल तत्व अपना प्रभाव देने बैठ जाता है, आकाश तत्व कुपित नहीं होता है, तो चीज़ें बेहतर होने बैठ जाती हैं। मैं दूँगा, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आप देखेंगे जीवन काल के 18 महीने के बाद से जीवन बहुत सुंदर तरीके से चलने बैठ जाएगा, अगर सही रूप से रूटीन बदल दिया और क्रियाएँ कर ली। दूसरी बात, वर्तमान में आप देखेंगे हथेली में पूरी तरह से एक जालनुमा बना हुआ है रेखाओं का। ये व्यक्ति के वर्तमान समय को बताता है। जब हमारी हथेली में रेखाएँ बहुत बड़ी मात्रा में आ जाती हैं तो सबसे पहला प्रभाव मन मस्तिष्क पे पड़ता है। व्यक्ति के मन में उलझन की स्थिति को ये जन्म देती है, कन्फ्यूजन की स्थिति को ये जन्म देती है और डिसीजन लेने की जो क्षमता है उस पर असर डालती है। व्यक्ति सही ढंग से निर्णय नहीं ले पाता है कि वास्तव में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसी उधेड़बुन में लगा रहता है और कन्फ्यूजन और उलझन की स्थिति में फंस जाता है, जिसके कारण कहीं ना कहीं चीज़ें फंस जाती हैं, आगे नहीं बढ़ पाती हैं।
दूसरी बात है, इसका प्रभाव आपके जीवन की जो डेवलपमेंट है, जो प्रोग्रेस है, उस पर ज़्यादा पड़ता है। कहीं ना कहीं वो चीज़ बाधित होनी शुरू हो जाती है। आपके आर्थिक क्षेत्र पे ज़्यादा पड़ता है। आर्थिक रूप से ये चीज़ें कमज़ोर करने का कार्य करती हैं, बे बेमतलब के खर्चों को बढ़ावा देती हैं, ठीक है ना। और हथेली में पैसा टिकना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ऐसी स्थिति में आर्थिक रूप से कमज़ोर करती है, सफलता के स्तर को घटाती है और इसका असर रिश्तों पर पड़ता है, इसका असर आपका जो है स्वास्थ्य पर भी पड़ता है। कहीं ना कहीं जीवन के तमाम आयामों पर इसका असर पड़ता है और संघर्ष दस्तक देनी बैठ जाती है। क्या करना चाहिए इसके लिए? एक प्राकृतिक उपाय इसके लिए बहुत बेहतरीन होता है और एक ध्यान योग क्रिया इसके लिए बहुत बेहतरीन होती है। ये दोनों चीज़ मैं आपको दूंगा, आप प्रॉपर तरीके से उसको करेंगे तो जीवन में निश्चित ही इस फंसी हुई चीज़ से आप बाहर आएंगे, जहां कार्यों में अड़चन बहुत ज़्यादा नहीं आएगी, कहीं ना कहीं स्मूथ तरीके से चीज़ें चलने बैठ जाएंगी। वहीं जो कार्य बहुत लंबे दौर से अटके हुए हैं, चाहे वो कोई भी हो, पारिवारिक हो, आपके नौकरी करियर से संबंधित हो, आपके धन से संबंधित हो, परिवार से संबंधित हो, वो उन कार्यों में प्रगति देखने को मिलेगी और कार्य जो है पूर्ण हो जाएंगे। क्योंकि ईश्वर की जब कृपा होती है तो वो ऐसी ऊर्जा प्रोवाइड करता है कि जीवन की तमाम परेशानियां हल होने बैठ जाती है, आपको एक सही मार्ग दिखना शुरू हो जाता है। तो ये चीज़ें हैं और मैं दूंगा। अब यहाँ पे देखिएगा, ये आपका चंद्रमा का क्षेत्र है, ठीक है ना। ये सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है, जल तत्व का मालिक है और मन का कारक है। यहाँ पे बहुत सारी रेखाएं दिखाई दे रही हैं इस प्रकार से, और यहाँ पे ये कहीं पे उभरा है, कहीं पे ये जो है बैठा हुआ दिखाई दे रहा है। मानी चंद्रमा वर्तमान समय में नेगेटिव अवस्था में है और जब ये नेगेटिव अवस्था में रहता है, साथ में शुक्र पर्वत पे इस तरह का जाल बन जाता है, साथ में जो है मणिबंध में जो है दूषित अवस्था में आ जाता है मंणिबंध। तो ये तीनों चीजें मिलके वर्तमान समय में मन को गड़बड़ रखती हैं, कहीं ना कहीं मानसिक परेशानी से व्यक्ति को ग्रसित रखती हैं। किसी चीज़ को लेके व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोच भी रहा होता है और इतना डीपली सोच रहा होता है कि चिंता उभर कर आ जाती है। कोई ना कोई चिंता कुछ समय के लिए बनी रहेगी ज़्यादा मात्रा में।
इसलिए योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, इस चीज़ से चीज़ें ठीक हो जाएँगी। ऐसी स्थिति में व्यक्ति कई बार भावुक ज़्यादा हो जाता है या इमोशनली थोड़ा परेशान हो जाता है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर भी चीज़ें सुलझ नहीं पाती हैं उस तरफ से, मानी चीज़ों को एक रास्ता नहीं मिल पाता है और इसके कारण कहीं ना कहीं मन अच्छा नहीं रहता है, मन गड़बड़ रहता है, कामों में मन नहीं लगता है। भाई जब उसका श्रेय अच्छा नहीं मिलेगा, चीज़ें फंसने बैठ जाएंगी, तो व्यक्ति को ये लगता है कि बहुत करने पर भी कुछ हो तो नहीं रहा है, तो क्या करना है इसको करके। लेकिन मन अच्छा नहीं रहेगा, मन भटकेगा, मन बेचैन रहेगा, मन खराब रहेगा, तो इसका असर जो है व्यक्ति के डाइजेस्टिव सिस्टम पे भी पड़ता है। और कहीं ना कहीं चंद्रमा अगर थोड़ा भी खराब होने बैठ जाए, शुक्र में इस प्रकार की लकीरें आने बैठ जाए, एक ही साथ जो है मंणिबंध दूषित होने बैठ जाए, तो नींद आने में भी व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ये चीज़ें भी यहाँ पे साफ तौर पे दिखाई दे रही हैं। अब हम जो है आपकी अन्य चीज़ों की ओर चलते हैं। देखिएगा यहाँ पे ये मंणिबंध का क्षेत्र है आपका, और यहाँ पे ये पहली रेखा है आपकी, ये स्वास्थ्य की रेखा है। आने वाले समय में कहीं ना कहीं अगर चीज़ों में आपने स्टेबिलिटी लाने की कोशिश की तो आरोग्य के बारे में, तंदुरुस्ती के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में लकी रहेंगे। ये दूसरी रेखा आपकी संपत्ति की रेखा है, कहीं ना कहीं आधी अधूरी है, लेकिन ये रेखा अच्छी है, तो संपत्ति के मामले में, धन के मामले में मिला जुला समय रहेगा। एकदम बहुत हाई लेवल का भी नहीं होगा जो अरबपति करोड़पति है, और एकदम निचला लेवल का भी नहीं होगा, कहीं ना कहीं मध्यम वर्ग का व्यक्तित्व ये आपको देगी। मध्यम वर्ग से थोड़ा ऊपर देगी, लेकिन कहीं ना कहीं मध्यम अवस्था ये बनाए रखेगा। परेशान होने वाली चीज भी नहीं रहेगी और एकदम हाई जंप भी नहीं देगी। देगी बीच बीच में, लेकिन बहुत बड़ा हाई जंप जिसको कहते हैं झटके का धन, अचानक किस्मत ही पलट जाना, वो वाली चीजें नहीं है। तीसरी रेखा, ये रेखा है सुख की रेखा। आने वाले समय में आप अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख आपको प्राप्त होगा। चौथी रेखा अधूरी है, इसको कहते हैं सम्राट की रेखा। ये उदयमान स्थिति में है और इस पे जो है कहीं ना कहीं वर्ग का साइन बन रहा है। ये दोनों इस बात का द्योतक हैं कि आने वाले समय में उच्च पदवी हासिल होने वाली है, आपके पास बहुत बड़े अधिकार आने वाले हैं।
और इसको आप बेहतर समझते हैं, इसमें ज़्यादा कहूँगा नहीं। अब दूसरी अगर हम बात देखें, बृहस्पति की उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है, धार्मिक भावनाएँ आपके अंदर है, ईश्वर में पूर्ण विश्वास है आपका। ये उंगली सीधी खड़ी है, मेहनती है, मेहनत करने में कहीं भी कोई कायरता नहीं दिखाई दे रही है। ये उंगली इस तरह से झुकी हुई है और इसकी तरफ ये बता रही है कि आपके मन के अंदर यश पाने की इच्छा है, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा प्रबल रूप से है और नेम फेम पाने की इच्छा भी दिखाई दे रही है। इसके बीच में गैप है, देखिएगा ये नेगेटिव है। जब शनि साढ़े साती में हो, ढैया में हो, बकरी में हो, तो उसका प्रभाव आप पे थोड़ा गहरा पड़ता है और लंबे दौर तक रहता है। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस तरफ और ये धन कमाने की ललक ता उम्र बनी रहेगी, इस बात का द्योतक है। ये उंगली बृहस्पति की उंगली से काफ़ी बड़ी है, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी है। शास्त्र कहता है ऐसा व्यक्ति यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और सफलता की अपने जीवन में प्राप्ति करेंगे। ये यहाँ पे साफ दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। अंगूठे का पहला का भाग देखें तो इच्छा शक्तियां आपके अंदर बहुत अच्छी हैं, सुंदर इच्छा शक्तियों का मालिक हैं आप। सेकंड पौरवा काफी लंबा है आपका, तर्क शक्ति बेहतरीन है, अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रखने में माहिरता हासिल है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, आने वाले समय में जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिएगा, बहुत जल्दबाजी में किसी के कहने पे या भावनाओं में आके, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए नुकसानदायक रहेगी। अंगूठा वैसे मांसल है, अपनी हितों की रक्षा करना बेहतरीन जानते हैं, कहने की जरूरत नहीं है, ये बता रहा है। यहाँ पे अगर देखें हृदय की रेखा इस तरह से जाती हुई सीधा और वृहस्पति पर्वत पर मिल रही है और एक इस तरह से इसमें रेखा आ रही है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मंगल की वजह से जल्दबाजी हो सकती है। मंगल की वजह से कहीं ना कहीं जब कोई चीज़ें फंसनी शुरू हो जाती है, अड़चने आनी शुरू हो जाती है, तो मानसिक रूप से ज़्यादा परेशानी रहती है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मनी योग ध्यान क्रिया जरूर करिएगा। ये मस्तिष्क रेखा आपकी है, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहने वाला है और विवेकवान व्यक्तित्व है और अपने मस्तिष्क का भरपूर प्रयोग करेंगे, इस बात की संभावना है। यहाँ पे एक रेखा जो है मस्तिष्क रेखा से अगर देखा जाए नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे जो है जीवन की रेखा इस तरह आती हुई दिखाई दे रही है और एक रेखा यहाँ से निकल रही है, ठीक है ना। ये आपकी कल्पना शक्ति को बढ़ाती है। और दूसरी बात देखेंगे, ये केतु पे जा रही है जीवन की रेखा, ठीक है ना। जब ये केतु पे जाती है तो मैंने प्रैक्टिकल रूप से देखा है ऐसा व्यक्ति कि जो तरक्की होती है वो जन्म स्थान से दूर होती है और जीवन में निरंतर उन्नति तो करते हैं लेकिन उतार चढ़ाव के साथ ऐसे लोग जीवन में तरक्की करते हैं और कई बार अस्थिरता का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है। लेकिन कर्म ऐसे करेंगे कहीं ना कहीं जो है उन सुकर्मों के द्वारा एक सिद्ध पुरुष, एक महात्मन जन की तरह आप जो है परिनिर्माण की प्राप्ति कराएँगे अपने आप को, मोक्ष की प्राप्ति कराएँगे अपने जीवन को अंत में। और ये बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर यहाँ पे चीजें दिखाई दे रही हैं। अब देखिएगा आने वाले समय में एक रेखा इस तरह से जाती हुई सूर्य की ओर जा रही है। ये कहीं ना कहीं तीन एक वर्ष में स्पष्ट रूप से आ जाएगी और सूर्य के गुणों में वृद्धि करेगी। क्या होगा? मान प्रतिष्ठा, कहीं ना कहीं सरकार द्वारा लाभ और यश की प्राप्ति आपको होगी। वहीं से देखें तो एक रेखा इस तरह से भी जाती हुई आपकी बुध की तरफ जा रही है। ये रेखा अभी टाइम लगेगी, साढ़े तीन साल के बाद ही ये अपनी अवस्था में आएगा और अपना फल देगा। और यही रेखा जो है ये भी दिखाई दे रही है, दो रेखाएँ। कहीं ना कहीं आप नौकरी के अलावा व्यापार में भी चले जाएँगे, अपने आप आपको रास्ता मिलेगा। जो जीवन काल का छप्पनवां वर्ष है आपके, उसमें कहीं ना कहीं व्यापार के बहुत बड़े योग है और इस प्रकार का व्यापार है कि उसमें अपार सफलता आपको हासिल होगी। कहीं ना कहीं एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा, नौकरी से भी होगा, नौकरी रहेगी, और व्यापार से भी होगा, एक से ज़्यादा स्रोतों से धन कमाएँगे। और वही चीज़ यहाँ पे आपकी करियर और धन की रेखा निकल रही है, ये बता रही है कि आने वाले समय में एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा। वही ये रेखा भी बता रही है कि आपके अंदर व्यापारिक गुणों में ये वृद्धि कर रही है, लेकिन व्यापार को नहीं दे रही है अभी। अब जो रेखा यहाँ से निकल रही है ये बता रही है शिपिंग है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट है और फूड बिजनेस है। ऐसे में अगर आप जो है नौकरी के साथ साथ व्यापार करें तो उसमें जो है कहीं ना कहीं आपको अच्छा खासा फायदा मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे एक रेखा ये है मंगल क्षेत्र में, ये रेखा बता रही है कि आने वाले समय में आपको दूसरों का सहयोग बड़े अच्छे रूप में मिलेगा। ईश्वर की जो कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, उसका आप कहीं ना कहीं अपने जीवन में फायदा देखेंगे। आपके अंदर अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, उसका ये संकेत कर रही है। आप में सोचने और समझने की शक्ति विशेष रूप से मौजूद है, ये रेखा बता रही है। और ऐसा व्यक्तित्व आपके अंदर है कि एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आने वाले समय में आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है और कहीं ना कहीं जमीन जायदाद से लाभ की प्राप्ति होगी। कहीं ना कहीं जो है कागज का उद्योग है या लकड़ी का कोई काम है, उसमें अगर कार्य करने की सोचेंगे तो कामयाबी मिलेगी। थोड़ा सा ऐसे व्यक्ति राजा किस्म के व्यक्ति होते हैं, पॉकेट नहीं देखते हैं, दया ज़्यादा करते हैं, जिसने सहायता मांगे तुरंत पैसा दे दिया और वो पैसा थोड़ा फंस जाता है। इस प्रकार की चीज़ें भी दिखाई दे रही है। थोड़ा सा आपको इस बारे में ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। अब हमने जो है इसके नीचे का भाग भी देख लिया है, ये भी देख लिया है, ये भी देख लिया है। मंगल की स्थिति देखें तो दोनों मंगल आपके बहुत अच्छे हैं। ये एनर्जेटिक स्वभाव को आपका बता रहा है, पराक्रम को बता रहा है और ये भी आपके अंदर के पराक्रम को जन्म देता हुआ दिखाई दे रहा। आत्मविश्वास अच्छा रहेगा। शनि की बात हमने कर ली है, सूर्य की बात हमने कर ली है। बुध में अगर देखेंगे खड़ी रेखाएं हैं, अत्यंत बढ़िया। व्यक्ति के अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स की क्षमता है और सेवा भाव है, एक से ज्यादा भाषाओं का व्यक्ति ज्ञाता है। और ये रेखाएं बताती है कि व्यक्ति के पास ता उम्र पैसा रहेगा, धन के मामले में परेशान होने वाली चीजें नहीं रहेंगी। और कहीं ना कहीं जो है बुध जितना सुंदर और स्पष्ट अवस्था में दिख रहा है, अगर ऐसा रहा तो सुंदरता भी रहेगी, भौतिक सुख सुविधाओं में भी ये निरंतर वृद्धि करता रहेगा। चंद्रमा की हमने बात कर ली है। देखा जाए तो आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके मैंने बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से आपको लिख करके ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं। आपको छः से आठ महीने के बाद से ही जीवन में परिवर्तन दिखना शुरू हो जाएगा और कहीं ना कहीं जो पद प्रतिष्ठा वाली चीजें हैं, कार्यों में अड़चन वाली चीजें हैं, वो धीरे धीरे कम होती जाएंगे और प्रतिष्ठा और पद में वृद्धि होती जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।